आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, study glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। एनटीपीसी रिन्यूएबल एनर्जी लिमिटेड ये भारत का first green hydrogen mobility project Ladakh पे लगाएंगे। तो हम बात करेंगे दोस्तों इसकी। देखिए, अगर एनटीपीसी रिन्यूएबल एनर्जी लिमिटेड की बात करें तो आ, ये पहला green hydrogen mobility project Ladakh में लगाएंगे। तो अब इसका मतलब क्या है, ये एनटीपीसी के 100% यानी कि NTPC national thermal power corporation जो हमारे बिजली बनाता है वो इसको ओन करता है। तो अब hydrogen की हाइड्रो इसके इस एनर्जी की बात कर लेते हैं कि hydrogen जो है भाई देखो H2O, hydrogen की ही वजह से हमारा जीवन है। hydrogen और ऑक्सीजन को मिला दो तो आपका पानी बन जाता है। तो ये most abundant elements on earth है, सबसे ज्यादा ये hydrogen आपको मिलेगा और बहुत ही इंपॉर्टेंट फ्यूल ऑप्शन है। हाइड्रोकार्बन्स आपने सुने होंगे, ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री दो में डिवाइड है, ऑर्गेनिक जिसमें हाइड्रोकार्बन आ जाता है, इसमें पेट्रोलियम, कोल सब में हाइड्रोकार्बन होता है, सीएच है ना, और उसके बाद इनऑर्गेनिक जिसमें ये नहीं आता है। तो ये fuel option, alternate fuel option, हर फ्यूल में कोई भी एनर्जी में आपका hydrogen प्रेजेंट होगा ही होगा। अब कितनी तरीके की hydrogen होती है, green hydrogen होती है। green hydrogen जो हम अभी देख रहे हैं ना, वो green hydrogen ही प्रोड्यूस करेंगे हम। तो green hydrogen कैसे प्रोड्यूस करते हैं, वाटर को, वाटर का इलेक्ट्रोलिसिस। इलेक्ट्रोलिसिस मतलब क्या, इलेक्ट्रिकली वाटर को ट्रीट करना, किसी भी चीज को इलेक्ट्रिकली ट्रीट करना, एक कैथोड लगाओ, एक एनोड लगाओ और एलिमेंट सेपरेट हो जाए। तो इसमें वाटर को इलेक्ट्रो, वाटर का इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोलिसिस किया जाता है। अब वाटर का इलेक्ट्रोलिसिस का मतलब क्या है कि एक पॉजिटिव इधर लगाया, माइनस इधर लगाया, अब वाटर टूट गया, वाटर H2O होता है ना, ऑक्सीजन अलग hydrogen अलग, और hydrogen हमको चाहिए। तो इसमें हम सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी से ये ग्रीन एनर्जी, green hydrogen जो है वो बनाते हैं, और यही green hydrogen जो है वो Ladakh में लगाया जाएगा। इसका कार्बन फुटप्रिंट, कार्बन जनरेशन बहुत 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 कम होता है। hydrogen ऑक्सीजन को हटा देगा। बाय प्रोडक्ट्स क्या होते हैं, वाटर, वाटर वेपर। भाई hydrogen अलग हो गया तो वाटर ही तो बचेगा। सेकंड आपका ब्राउन hydrogen होता है, ये कोल, कोयले से ब्राउन hydrogen जो है वो निकाली जाती है, तो इसमें आपका कार्बन फुटप्रिंट जो है वो ज्यादा जनरेट होता है। ग्रे hydrogen होता है, ये नेचुरल गैस से आएगी, ठीक है। ब्लू hydrogen होता है, नेचुरल, अगेन ये ब्लू नेचुरल गैस से आती है। अब ग्रे hydrogen की बात करें तो इसमें एमिशंस जो होते हैं वो they are released to the air, लेकिन ब्लू hydrogen में फर्क ये होता है कि एमिशन जो होते हैं ये कैप्चर किए जाते हैं कार्बन कैप्चर द्वारा, स्टोरेज द्वारा। तो ये दो, ये टोटल चार तरीके के hydrogen होती है। देखिए एक आप बात आप समझिए कि हमको कार्बन फुटप्रिंट को घटाना है तो हमको क्लीन एनर्जी चाहिए।
कार्बन क्या करता है ना, हीट को एब्जॉर्ब करता है। जैसे हमारे एटमॉस्फेयर में 0.21% कार्बन है, बहुत ही कम है ये, तो इतना पर्याप्त मात्रा में है। अब क्या होता है ना कि धरती जो है वो पूरा दिन भर गर्मी को लेता है और रात में उसको रेडिएट करता है, तो कार्बन उसको एब्जॉर्ब करता है। कार्बन एब्जॉर्ब करेगा जिसकी वजह से धरती जो है वो गर्म रहती है, यानी कि एक अच्छा टेम्परेचर, ठीक ठाक टेम्परेचर मेंटेन होता है। अगर कार्बन ज्यादा होगा तो धरती ज्यादा गर्म होगी, ज्यादा गर्मी वो एब्जॉर्ब करेगा, इसीलिए कार्बन को हमको घटाना है और यही प्रोसेस है ग्लोबल वार्मिंग का। ठीक है, तो green hydrogen की हम बात करें, इसमें कोई भी कार्बन फुटप्रिंट नहीं आता है। और अभी जो हम hydrogen यूज करते हैं ये हम फॉसिल फ्यूल से जनरेट करते हैं, जो कि हमारा प्राइमरी सोर्स है। ठीक है, लेकिन वही है कि ऑर्गेनिक मटेरियल जैसे फॉसिल फ्यूल से अगर आप hydrogen जनरेट करें तो उससे कार्बन भी निकलता है, तो कार्बन जनरेशन भी ज्यादा होता है। लेकिन green hydrogen मस्त है, आप ये देख ले-, देख सकते हैं इस तरीके से काम करेगा। ये आपकी विंड मिल है, ठीक है। अब ये विंड मिल क्या करेंगे, पानी को यहां पे लेके आएंगे, इसका इलेक्ट्रोलिसिस होगा। अब ये ऑक्सीजन है, ये hydrogen है, इधर ऑक्सीजन अलग, hydrogen अलग, hydrogen को फिर स्टोर किया जाएगा और उसके बाद फिर hydrogen को सप्लाई किया जाएगा। hydrogen एनर्जी है तो मस्त सप्लाई करेंगे फिर घरों में। ये आप देख सकते हो कि ये विंड मिल है और यहां से क्लीन एनर्जी जो है वो जनरेट होगी। hydrogen और विंड जो होते हैं वो क्लीन रिन्यूएबल एनर्जी जनरेट करेंगे और उसके बाद फिर यहां पे हम वाटर ऐड करेंगे। अब जैसे ही वाटर ऐड किया, इलेक्ट्रोलिसिस हुआ तो hydrogen और वाटर अलग हो गए। फिर यहां पे ग्रीन एनर्जी मतलब hydrogen को हम रखेंगे, कंप्रेस करके रखेंगे और उसके बाद फिर हम इसको यूज करेंगे। अब green hydrogen का सिग्निफिकेंस क्या है? सबसे पहली बात तो कि हम कार्बन फुटप्रिंट को घटाएंगे और ये क्लीन सोर्स ऑफ एनर्जी है। हमारी एनर्जी सिक्योरिटी, एक्सेस, अवेलेबिलिटी के लिए ये green hydrogen बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा। फिर उसके बाद green hydrogen जो है उसमें आप एनर्जी स्टोर भी तो कर सकते हैं। हमको एनर्जी चाहिए और रिन्यूएबल एनर्जी चाहिए। नॉन रिन्यूएबल एनर्जी मतलब क्या, जो एक टाइम पे खत्म हो जाएंगी, जैसे पेट्रोल, कोल, ये हमेशा नहीं चलने वाले, ये खत्म हो जाएंगे जिस तरीके से हम यूज कर रहे हैं। तो हमको रिन्यूएबल एनर्जी चाहिए, ऐसी एनर्जी जिसको हम बार बार यूज कर सके, जैसे hydrogen, green hydrogen हो गया, आपका सोलर एनर्जी हो गया, विंड एनर्जी हो गया। तो it is the purest form of energy. साथ ही साथ इस एनर्जी को हम यूज कर सकते हैं ट्रांसपोर्टेशन के लिए। जो फ्रीट मूवमेंट होता है ना, गाड़ियों में इस एनर्जी का यूज हो सकता है। एनर्जी तो चाहिए ना, डीजल पेट्रोल आपकी गाड़ी को एनर्जी तो देते हैं, है कि नहीं? तो ये चीज है, इसको हम रेलवे में यूज कर सकते हैं, शिप्स, बसेस, ट्रक्स में यूज कर सकते हैं। एप्लीकेशंस की बात करें तो ये जो ग्रीन एनर्जी है इसमें फर्टिलाइजर, पावर, केमिकल, शिपिंग, इन सब में यूज कर सकते हैं। और ये सब समझिए कमर्शियली बड़ा इंपॉर्टेंट है। ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ती है, आपने देखा होगा कि जब भी पेट्रोल डीजल की कॉस्ट बढ़ती है, पेट्रोल डीजल की कॉस्ट बढ़ने के साथ साथ महंगाई भी बढ़ती है क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ जाती है। तो हम पेट्रोल डीजल क्यों बाहर से खरीदें, यहीं से बनाओ, है कि नहीं?
फिर एडवांटेज क्या है? सबसे पहले तो 100% सस्टेनेबल सोर्स है, कोई भी पॉल्यूटिंग गैसेस ये एमिट नहीं करेगा। उसके पास ये गैस है और इसको आसानी से हम स्टोर कर सकते हैं। hydrogen एक गैस होती है ना, इसको आप आसानी से आप स्टोर कर लेंगे। फिर उसके बाद इसको आप आसानी से ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी में। तो एनर्जी जो है, electricity is the main source, सब कुछ बिजली से चल रहा है, तो डोमेस्टिक, कमर्शियल, इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए हम इसको यूज कर सकते हैं। green hydrogen को आप नेचुरल गैस से भी मिक्स कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद पाइप्स के थ्रू आप इसको सप्लाई कर सकते हैं। डिसएडवांटेज क्या है? इसमें रिन्यूएबल सोर्सेस यूज होंगे जो green hydrogen को जनरेट करेंगे थ्रू इलेक्ट्रोलिसिस। अब ये बड़ा एक्सपेंसिव प्रोसेस है, ठीक है। पहले आप विंड मिल लगाओ, उसके बाद फिर इलेक्ट्रोलिसिस, बड़ा प्लांट लगाना पड़ेगा, इसमें करोड़ों रुपए खर्च होंगे, तो ये मुश्किल है। वैसे ही भारत में डेट्स हैं, राज्य इतना नहीं कर पाएंगे, हालांकि एनटीपीसी तो सेंटर के पास ही है। उसके बाद ये जो green hydrogen एनर्जी है, इसको ज्यादा एनर्जी की जरूरत है। बाकी तो जलाया आ गया, लेकिन इसमें आप देखिए ना, पहले आपको विंड मिल, पहले हवा hydrogen मिक्स, उसके बाद फिर आप वाटर डालो, उसका इलेक्ट्रोलिसिस करो, तो इसमें ज्यादा एनर्जी आपको देनी पड़ेगी। green hydrogen जो है वो काफी ज्यादा वॉलेटाइल है। और देखिए जो आग होती है ना, जो ये ज्वलंत गैस है, फ्लेमेबल एलिमेंट है, तो इसमें बहुत ज्यादा सेफ्टी चाहिए। अगर ये लीक होने लगी तो ये आग पकड़ लेगी। इनिशिएटिव्स क्या लिए हैं? देखिए फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण ने बोला था कि भाई देखो, हम hydrogen एनर्जी मिशन जो है वो लॉन्च कर रहे हैं ताकि hydrogen हम रिन्यूएबल सोर्सेज से निकाल सके। फिर उसके बाद जो इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन उसने एग्रीमेंट साइन किया था COE, centre of excellence of hydrogen के साथ। R and D projects, research and development projects बहुत सारे चल रहे हैं। भारत और अमेरिका ने भी एक टास्क फोर्स बनाए हैं ताकि SCEP, strategic clean energy partnership इन्होंने साइन किया है ताकि ग्रीन एनर्जी का डेवलपमेंट हो सके। वे फॉरवर्ड यही है कि सबसे पहले तो हमको hydrogen को बहुत बढ़िया तरीके से यूज करना है और एक टारगेट बनाना चाहिए कि इतनी green hydrogen हमको चाहिए ही चाहिए। मैन्युफैक्चरिंग प्रोग्राम शुरू हो, मजा आएगी दोस्तों, क्योंकि ये आपकी एनर्जी डिमांड को बहुत ज्यादा कम कर देगा, मतलब जो हम बाहर पे डिपेंड रहते हैं, है ना। साथ ही साथ हमको सॉल्यूशंस चाहिए, जैसे hydrogen इंफ्रास्ट्रक्चर सेटअप करना पड़ेगा, रिफ्यूलिंग, हीटिंग और जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी एयरपोर्ट्स। खाली Ladakh में नहीं, हर जगह आपको hydrogen plant, जहां पे भी एनर्जी चाहिए वहां पे आप इसको सेटअप करिए।
फ्यूल सेल्स के रेफरेंस में, जिसमें hydrogen रिच फ्यूल और ऑक्सीजन इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं, इसमें से कौन सा सही है? If a pure hydrogen is used as a fuel, the fuel cells emits heat and water, ये बिल्कुल सही बात है, अभी हमने बताया। Fuel cell can be used for powering buildings and not for small devices like laptop, computers, ये बिल्कुल गलत बात है, ये लैपटॉप, कंप्यूटर, स्मॉल डिवाइसेस को भी पावर दे सकता है। Third, fuel cell produce electricity in the form of alternating current, बिल्कुल गलत है, डीसी करंट भी होता है ये। So A is the correct answer.